अप्लाई करते हो तो 101% आप लोगों के बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स आएंगे। अच्छे मार्क्स मतलब फुल में से फुल आएंगे, 70 में से 70 आएंगे। Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome back to the channel. तो कैसे आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो बेटा आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे physics in last 4 months. देखिए लगभग 4 महीने अभी बाकी हैं cbse बोर्ड एग्जाम को लेकर। कई बच्चे बोलेंगे कि सर नहीं 4 से ज़्यादा है, लेकिन आप लोगों को पता होना चाहिए, जैसे कि अभी अक्टूबर को अगर आप देखते हो तो उस मंथ में काफ़ी फेस्टिवल है, ठीक है। इस तरीके से फिर आगे शादियों का सीजन आ जाएगा, तो आप लोगों के पास गिने चुने 4 महीने ही बचते हैं, क्योंकि फिर आप लोगों को प्रैक्टिकल एग्जाम भी देने हैं। कुछ बच्चों के अभी मिड टर्म भी चल रहे हुए हैं, ठीक है, हाफ ईयरली, ओके। सो इसलिए मैं आप लोगों को बोलूँगा भाई आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 4 महीनों का ही टाइम है। तो इन 4 महीनों के अंदर physics को हम किस तरीके से करें कि हमारे बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएँ, मतलब Full Marks आ जाएँ, तो आज की इस वीडियो के अंदर हम उस चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं, ओके। तो ये वीडियो आप लोगों को बहुत कुछ सिखाएगा, मैं ये नहीं बोलूँगा कि थोड़ा बहुत सिखाएगा, बहुत कुछ सिखाएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। एंड इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बोलूँगा कि telegram Channel है बेटा, ठीक है, telegram Channel है, इस telegram Channel को जरूर से ज्वाइन कर लेना। किस नाम से है? sunil jangra sir के नाम से है बेटा, ओके। क्योंकि जितने भी इस चैनल का कंटेंट है ना, वीडियो, नोट्स, पीडीएफ, जो भी ज़रूरी चीज़ें होती हैं, सारी की सारी आप लोगों को इस telegram Channel पे मिलती हैं, ओके। और बाकी जो मतलब अगर आप लोगों को लिंक चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं, वहाँ पे आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो बहुत बढ़िया नंबर आएंगे, Full Marks आएंगे। इन 4 महीनों की स्ट्रेटजी आज हम डिस्कस करेंगे। आप लोगों को पता होना चाहिए, देखो अगर आप लोगों को ना अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं तो हमारे पास एक प्रॉपर प्लान होना चाहिए, ठीक है। अगर एक प्रॉपर प्लान होगा तो ही हम कुछ कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में ये एक प्लान, एक स्ट्रेटजी हम डिस्कस करने वाले हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है और अच्छी लगे तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। चलिए तो डिस्कस करते हैं बेटा। सबसे पहले हम किस चीज़ को, कोर्स स्ट्रक्चर को। देखो class 12 Physics का जो कोर्स स्ट्रक्चर है उसको समझ लेते हैं। जो पेपर है वो 70 प्लस 30, मतलब 70 नंबर का आपका थ्योरी आने वाला है और 30 नंबर का आपका प्रैक्टिकल आने वाला है। तो प्रैक्टिकल को अभी साइड में रखते हैं, मेन फोकस रखते हैं किसके ऊपर, 70 नंबर के ऊपर। तो 70 नंबर में हमारे पास आती है बेटा जी 9 यूनिट, ठीक है। इन 9 यूनिट के अंदर हमारे पास आएंगे कितने चैप्टर, 14 चैप्टर आएंगे, 14 चैप्टर, ओके। अब ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे तुम्हें ना मार्क्स बता रहा हूँ, यूनिट वाइज बता रहा हूँ। देखो चैप्टर वाइज तो cbse ने भी नहीं बताया, और अगर मैं यहाँ पे तुम्हें अपनी तरफ से ही बना के दे दूँ, हाँ यार ये चैप्टर वाइज ये मार्क्स है, तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है। जो चीज़ सही है, जो एग्जैक्ट है, वो तुम्हें मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। देखो जो यूनिट फर्स्ट एंड सेकंड है उसमें 3 चैप्टर आते हैं, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, जो कि 16 नंबर के हैं। अगर बात करें यूनिट थर्ड एंड फोर्थ की, उसमें 4 चैप्टर आते हैं जो कि 17 नंबर की है। कई बच्चे बोलेंगे मैं तो यूनिट फर्स्ट एंड सेकंड कर लूँगा, 16 नंबर पक्के हैं। अरे हम Full Marks लेंगे, चिंता मत करो।
यूनिट फिफ्थ एंड सिक्स की अगर हम बात करें तो उसमें चैप्टर नंबर 8, 9 एंड टेंथ आते हैं एंड वो 18 नंबर की है। मैं आप लोगों को एक छोटी सी बात क्लियर करना चाहता हूँ यहाँ पे कि अगर देखा जाए ना इस यूनिट के अंदर फिफ्थ और सिक्स्थ के अंदर जो सिक्स्थ यूनिट है ना वही सारे नंबर अपने पास रखते हैं, मतलब लगभग लगभग 15 नंबर जो हैं इस यूनिट के पास हैं। मतलब जो फिफ्थ यूनिट है उसमें सिर्फ एक ही चैप्टर आता है, वो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जो कि चैप्टर नंबर 8 था और वो लगभग 2 या 3 नंबर का ही आता है, यहाँ पे 3 नंबर का ही बनने वाला है। मतलब पिछले जो पेपर हुए हैं पहले उनके अकॉर्डिंग मैं तुम्हें यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें chapter number sorry unit number seventh and eighth की, तो उसमें 3 चैप्टर इलेवन, ट्वेल्थ एंड थर्टीन, ग्यारहवां, बारहवां और तेरहवां कवर हो रहे हैं, जो कि 12 नंबर को कवर करते हैं, जिसमें आपका जो चैप्टर नंबर 13 है वो बहुत ज़्यादा छोटा है, ठीक है। न्यूक्लियाई है ये बहुत ज़्यादा छोटा है। अगर मैं बात करूं चैप्टर नंबर 8 की, ये भी बहुत छोटा चैप्टर है। और अगर मैं बात करूं चैप्टर नंबर 5 की, तो ये भी एक छोटा ही चैप्टर है, ये भी 2-3 नंबर का है, ये भी 2-3 नंबर का और ये भी 2-3 नंबर का, ठीक है। मतलब तुम्हें पता होना चाहिए यार जो चीज़ पढ़नी है वो किस तरीके से पढ़नी है। मतलब अगर मैं एक चैप्टर पे मान लो आप लोगों के पास ये 13 चैप्टर है और आपको पता आपको नहीं पता है कि 3 नंबर का, और आप इस पर लगे हुए हैं 6-7 दिनों से, अरे यार इसमें जो चीज़ पढ़ने की उसको पढ़ो और बात खत्म करो। जब तुम्हें पता ही है यार आना ही 3 नंबर का है, तो इसलिए ये चीज़ें आप लोगों को पहले से पता होनी चाहिए। अगर यूनिट नंबर 9 की बात करें तो उसमें एक ही चैप्टर आता है जो कि है फोर्टीन चैप्टर, जो कि सीधा सीधा सा 7 नंबर का है, जो कि सेमीकंडक्टर डिवाइसेस वाला है, ठीक है। अगर देखा जाए तो ये आपका जो नीचे वाला पोर्शन ये मॉडर्न Physics के अंदर आ रहा है, तो आप बोल सकते हैं कि जो मॉडर्न Physics है जिसमें 4 चैप्टर कवर हो रहे हैं और आप लोगों की वो 19 नंबर की है, ठीक है। तो ये तो हुआ कोर्स स्ट्रक्चर के बारे में कि पेपर हमारा 70 नंबर का आएगा, 30 नंबर का प्रैक्टिकल, तब जाके हमारा 100 होगा, ओके। अलग अलग में मतलब प्रैक्टिकल और थ्योरी में तुम्हें अलग अलग पास होना है, ठीक है। मतलब वही 33% जितना भी क्राइटेरिया होता है उसको फॉलो करना होगा, तभी आप लोग पास होगे, ओके। अच्छा, अब बात करते हैं यार बुक्स की। देखो Physics जब पढ़ रहे हो ना तो हमें बुक्स के बारे में ज़रूरी जान लेना चाहिए, ठीक है। अच्छा, मैं तुम्हें यहाँ पे ये नहीं बोलूँगा कि यार इस पब्लिशर की बुक ले लो, ये वाली रेफरेंस बुक ले लो, नहीं, जो एग्जैक्ट बुक है, जो सही बुक है, जो आप लोगों के काम आने वाली है, उसकी बात करेंगे, ठीक है। अभी आप लोगों को पता होगा देखो कि जो cbse का पैटर्न है वो ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों है। मतलब हमारा जो ये पेपर होगा 2023 के अंदर, ठीक है, फैब 2023 में, तो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों आने वाला है, जिसके अंदर आप लोगों को ऑब्जेक्टिव में एमसीक्यू मिलेंगे, एमसीक्यू वो कुछ भी हो सकते हैं, जैसे कि मल्टीपल चॉइस तो आने ही आने हैं, साथ में असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन हैं, केस बेस्ड क्वेश्चन है, मतलब आप लोगों के पास एक पैराग्राफ है उसको पढ़ना है और फिर आप लोगों को आंसर करना होगा, ठीक है। और सब्जेक्टिव में आप लोगों को पता ही है 2 नंबर के, 3 नंबर के, 5 नंबर के क्वेश्चन आप लोगों को मिलने वाले हैं। अच्छा, अब जो प्रॉब्लम आती है ना बच्चों को, वो कहाँ पे आती है? cbse के न्यू पैटर्न में कोई कमी नहीं है, कमी है पढ़ने में। देखो ध्यान से, बच्चे कहते हैं कि हमसे असर्शन रीजन नहीं होते, केस बेस्ड नहीं होते, तो बेटा वो क्या करते हैं ना, जो हम चैप्टर करते हैं उसको ढंग से पढ़ते ही नहीं है। ढंग से कहने का मतलब किसी टीचर ने पढ़ाया एक टॉपिक पढ़ लिया, या एक चैप्टर यहाँ से पढ़ लिया, एक चैप्टर किसी दूसरे टीचर से पढ़ लिया, एक चैप्टर किसी तीसरे टीचर से पढ़ लिया, ऐसे करते हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, जिसको जैसा सही लगता है, ट्यूनिंग जिसके साथ बैठती है वो कर सकता है। लेकिन बेटा एक प्रॉपर तरीका होता है पढ़ने का, ठीक है। जो cbse ना वो प्रॉपर, बिल्कुल प्रॉपर एनसीईआरटी को फॉलो करता है। तो मैं आप लोगों को बोलूंगा, अगर आप लोगों को 70 में से 70 लेने हैं, अगर आप लोगों को 70 में से 70 लेने हैं तो आप लोगों को एनसीईआरटी फॉलो करनी पड़ेगी। हाँ जी, क्या फॉलो करनी पड़ेगी बेटा जी? एनसीईआरटी जो है वो फॉलो करनी पड़ेगी। अब कई बच्चे बोलेंगे कि सर एनसीईआरटी तो मुश्किल होती है physics की, फिर करेंगे कैसे? डोंट वरी, इसी वीडियो के अंदर सब कुछ बताऊंगा, तभी तो बोला है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखना, बट पूरा देखना भाई। एनसीईआरटी करनी ही करनी है सर, करनी है, इसका मतलब तो पढ़नी पड़ेगी। हाँ पढ़नी है, मैं बताऊंगा कैसे पढ़नी है। ओके, अच्छा, अब कई बच्चे बोल रहे हैं कि सर फिर कई एमसीक्यू ऐसे आ जाते हैं जो ना हमें प्रीवियस ईयर में भी नहीं दिखते, वो होते नहीं हैं हमसे। तो उसके लिए एक और हमारे पास रामबाण बुक बोलते हैं, वो होती है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर। क्या होती है बेटा जी? एनसीईआरटी एग्जाम्पलर होती है। बहुत बढ़िया बुक है। इसमें आप लोगों को कुछ नहीं करना, जो इसके एमसीक्यू क्वेश्चन होते हैं ना वो करने होते हैं, ज़्यादा अंदर जाने की जरूरत नहीं है। अब एनसीईआरटी पढ़ो, ठीक है, इसकी थ्योरी कर लो, इसके जो सॉल्ड एग्जाम्पल हैं वो कर लो, इसके एक्सरसाइज के क्वेश्चन कर लो, वो कर लो। सर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, 4 महीने के अंदर इतना क्या करेंगे? डोंट वरी, सब कुछ बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें तुम्हें एनसीईआरटी में करनी है, ठीक है, कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं वो भी मैं तुम्हें बता दूंगा यहाँ पे, ठीक है। ओके, अगर आप लोगों को 70 में से 70 लाने हैं, एक भी नंबर आप लोगों का ना कटे, तो आप लोगों को ये दो बुक करनी ही करनी है। और इन दो बुक के अलावा आप लोग फॉलो कर सकते हैं बेटा जी नोट्स जो आप लोगों ने बना रखे होंगे, ठीक है, खुद से बना रखे होंगे, आपके टीचर ने दे रखे होंगे, या फिर यूट्यूब पे जाओ, सुनील जांगड़ा जो सर हैं वो physics के बहुत बढ़िया नोट्स देते हैं एंड वो न्यू नोट्स भी अपलोड कर रहे हैं, ठीक है। एंड मैं आप लोगों को बता दूं, इस चैनल पे ही अपलोड करते हैं वो। तो अभी चैप्टर नंबर फर्स्ट से लेके चैप्टर नंबर सेवन्थ तक के न्यू नोट्स अपलोड हो चुके हैं बेटा जी, जो कि pure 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 NCERT based हैं, ठीक है। तो अब अगर आप एनसीईआरटी की थ्योरी नहीं करना चाहते ना, तो इन नोट्स को फॉलो कर लेना। फिर उन सर की एक और खासियत है, वो सिर्फ नोट्स नहीं देते हैं, वो सिर्फ स्ट्रेटजी ही नहीं बताते हैं, वो पढ़ाते भी हैं। तो आप लोगों को चैप्टर नंबर फर्स्ट से लेके चैप्टर नंबर सेवन तक के न्यू वन शॉट भी अपलोड कर दिए उन्होंने, तो वो भी आप लोग देख सकते हैं बेटा जी, ठीक है। सर आगे के वन शॉट फिर कहाँ से देखेंगे? वो अपलोड कर रहे हैं भाई, लगातार कर रहे हैं, ठीक है, मतलब तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है, वो तुम्हारे साथ है। तो अभी चीज़ें समझ में आई कि बुक्स में आप लोगों को क्या फॉलो करना है, एनसीईआरटी या एनसीईआरटी एग्जाम्पलर नोट्स। और क्या क्या चीज़ें किस तरीके से मिल सकती हैं वो मैंने तुम्हें बता दिया। आपको किसी भी चैप्टर के नोट्स चाहिए तो चैप्टर का नाम और पीछे लिख दीजिए sunil jangra sir, एग्जैक्ट उसी चैप्टर के नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। चलो यार अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब ध्यान से देखिएगा, नेक्स्ट मैंने लिखा है नो योर सिलेबस। सर आप हर एक वीडियो में अपनी हर एक स्ट्रेटजी की वीडियो में नो योर सिलेबस जरूर लिखते हो। भाई पता होना चाहिए ना कि कितना पढ़ना है। क्यों? क्योंकि यार हमें जितना सिलेबस दिया होगा, जितना मेंशन किया होगा, उतने में से ही तो नंबर मिलने हैं हमें, फालतू पढ़, पढ़ने का तो फायदा नहीं होगा। तो cbse क्या कर रहा है ना, सिलेबस में से कुछ कुछ उड़ाई जा रहा है, ठीक है। लेकिन अब की बार क्या किया cbse ने, कुछ चीज़ें प्लस कर दी हैं, कुछ चीज़ें माइनस कर दी हैं। माइनस तो लगभग वही है जो पिछली बार थी, लेकिन एडिशन भी हुई है, ठीक है। तो बेटा इसलिए आप लोगों को मैं बोलूँगा कि अपना जो सिलेबस उसको प्रिंट करवा लो, हार्ड कॉपी ले लो, अपने रूम में तीन चार जगह चिपका दो जहाँ पे तुम पढ़ते हो, ताकि तुम्हें याद रहे यार physics में ये ये चीज़ें, आपकी जो मेन कॉपी है उस पर चिपका दो। ओके, अब ध्यान से देखो, मैं तुम्हें थोड़ा सा आइडिया दे दूं कि प्लस में जैसे क्या क्या ऐड हुआ है, ठीक है। अब जो आपका चैप्टर नंबर फर्स्ट है उसमें गॉस थ्योरम की थर्ड एप्लीकेशन ऐड हुई है। आपका जो चैप्टर नंबर सेकंड है उसमें energy stored in a capacitor की डेरिवेशन उड़ा दी है, तो वो माइनस हो गई है। तो इस तरीके का जो सिलेबस है बेटा वो तुम्हें पता होना चाहिए कि हाँ ये चीज़ें डिलीटेड हैं, ये चीज़ें ऐड हुई हैं। तो इसके लिए मैं तुम्हें एक बात, बात बताता हूँ कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना तुम्हें एक लिंक मिल जाएगा वीडियो का, और उसमें मैंने तुम्हें सब कुछ बताया हुआ है कि क्या क्या चीज़ें ऐड हुई हैं, क्या क्या चीज़ें डिलीट हुई हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेक कर लेना। तो ये तुम्हारी टेंशन मैंने ख़त्म कर दी है, ठीक है। अब देखिए बात आती है कि जब भी हमें नंबर अच्छे लेने होते हैं, मान लो कि तुम्हें क्या करना है, सत्तर में से सत्तर लेने हैं। क्या करना है तुम्हें, सत्तर में से सत्तर लेने हैं। तो अगर तुम्हें सत्तर में से सत्तर लेने हैं ना, तो भाई साहब फिर सिलेबस तो पूरा ही करना पड़ेगा, आपके जो चौदह चैप्टर हैं वो करने ही पड़ेंगे। ओके, तो उसका एक सबसे बढ़िया इलाज क्या है बेटा जी, मैं physics की यहाँ पे स्ट्रेटेजी तुम्हें बता रहा हूँ क्योंकि मैं तुम्हें physics पढ़ाता हूँ, तो physics के लिए मैं इजीली तुम्हें बता सकता हूँ यार कैसे कैसे क्या क्या करना, ठीक है। देखो यार अभी के लिए ना चार महीने हैं, चार महीने में हमें क्या करना है, सिलेबस पूरा करना है, एनसीईआरटी पढ़नी है, एनसीईआरटी के क्वेश्चन करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने हैं। तो ये सब चीज़ें ना चार महीने के अंदर बहुत बड़ी दिखती हैं, लेकिन एक तरीका होता है, एक स्मार्ट वर्क होता है, उसको करते हैं, ठीक है। आपको क्या करना बेटा जी, जितने भी चैप्टर है ना, चैप्टर एक से लेके चैप्टर फोर्टीन तक आपको सारे के सारे चैप्टर के वन शॉट वीडियोस देखने हैं। क्या देखने हैं? वन शॉट वीडियोस देखने हैं। बेटा जैसे मैंने बोला ना कि जो sunil jangra sir हैं वो सब कुछ तुम्हें प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, समझ रहे हो? अरे समझ जाओगे अपने आप ही, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना अगर समझ जाओ तो। तो सबसे पहले बेटा तुम्हें क्या करना है, चैप्टर नंबर कोई भी उठाना है, जैसे chapter number first, second, third, fourth, fifth, six ऐसे है, तो आप लोगों को ना वन शॉट वीडियो देखनी है। अब मैंने तुम्हें बोला है कि भाई चैप्टर नंबर एक से लेके सेवन तक तो मैंने अपलोड कर दिया, तो बेटा अब आगे के जो चैप्टर है सर वो कब आएंगे? आज इस वीडियो के बाद, मतलब जो ये इस वीडियो के बाद जो भी वीडियो आएगी इस चैनल पे वो आएगी किसकी, चैप्टर नंबर 8 की, ठीक है। और रोज मैं कोशिश करूंगा कि रोज ही मैं तुम्हें अगले 6-7 दिन के अंदर 9वां, 10वां, 11वां, 12वां, 13वां, 14वां चैप्टर दे दूं। लेकिन मान लो अगर हम अगले 7 दिनों के अंदर ये चैप्टर नहीं भी दे पाते हैं तो इस सितंबर मंथ के अंदर पूरे का पूरा सिलेबस मैं बेटा जी अपलोड कर दूंगा। डोंट वरी, मैं तुम्हारे साथ हूं। मैंने बोला है कि इस चैनल पे आप लोगों को पढ़ाई की वीडियो, स्ट्रेटजी वीडियो, नोट्स की वीडियो सब कुछ प्रोवाइड करी जाएगी। एक सिंगल नंबर भी मैं आप लोगों का कटने नहीं दूंगा, ये वादा है, ठीक है। ये दूसरे चैनल की तरह नहीं है कि आए और तुम्हें स्ट्रेटजी बताई, कुछ पढ़ाया नहीं और चलो यार हो जाएगा। नहीं, स्ट्रेटजी भी बताएंगे, करवाएंगे साथ में। ओके, चलो तो ये बता दिया कि आपको सितंबर लास्ट तक आपके पूरे के पूरे 14 चैप्टर के वन शॉट मिल जाएंगे, जो अभी अवेलेबल है उनको पढ़ो, ठीक है। चलो अब जैसे ही आप क्या करते हो ना, वन शॉट वीडियोस देख रहे होते हो तो आप अपने नोट्स प्रिपेयर कर लो, ठीक है। क्या कर लो, नोट्स प्रिपेयर कर लो। सर इतना टाइम होगा क्या नोट्स प्रिपेयर करने का? Don't worry, new notes uploaded हैं चैनल पे, न्यू नोट्स अपलोडेड हैं बेटा जी चैनल पे, तो उनको आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा उस प्लेलिस्ट का, जहां पे आप लोगों को पूरे के पूरे साथ के साथ जो चैप्टर हैं हमारे उनके नोट्स मिल जाएंगे और बाकी जो चैप्टर होंगे उसी में अपडेट होते जाएंगे, ठीक है। तो आप लोगों की टेंशन खत्म हुई क्या? चैप्टर यहाँ से वीडियो से पढ़ा, नोट्स आपके साथ साथ बनते गए। अब ध्यान से देखो कि वन शॉट वीडियो ना आप लोगों को, कई बच्चे ऐसे होंगे जो पहली बार पढ़ रहे होंगे तो उन्हें एकदम से समझ में नहीं आएगी, तो उनको मैं बोलूँगा ना भाई 2 से 3 बार देख लेना। क्या करना, 2 से 3 बार देख लेना, थोड़ी सी हाई स्पीड पे देख लेना, थोड़ी सी हाई स्पीड पे देख लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, ईजिली तुम्हें समझ में आ जाएगा। और ये वीडियो चाहे आपने सिलेबस शुरू किया है, चाहे आपने आधा कर लिया है, चाहे 40% पढ़ा है, चाहे आपने पूरा सिलेबस कर लिया, ये वीडियो सब बच्चों के लिए है। ओके, चलो इस तरीके से आपने कर लिया सिलेबस खत्म। सर खाली सिलेबस से काम नहीं चलता ना, प्रैक्टिस भी करनी पड़ती है, तो प्रैक्टिस कैसे करें? अब आ जाते हैं भाई प्रैक्टिस टाइम पे। ओके, अब प्रैक्टिस जब हमें करनी होती है तो एक थोड़ा सा तुमने वो ठेकेदार का नाम सुना होगा कि एक ठेकेदार होता है, ठीक है, और उसके नीचे बहुत सारे मजदूर काम करते हैं। उन मजदूर को कम पैसे मिलते हैं, ठेकेदार को ज़्यादा पैसे मिलते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि उस ठेकेदार को स्मार्ट वर्क करना आता है, उसको पता है यार इन बंदों से कैसे काम करवाना है। तो तुम्हें भी ना हार्ड वर्क करना है बट एक स्मार्ट वे में करना है। तो इसलिए आप लोग फॉलो करोगे 80-20 रूल को। किसको फॉलो करोगे? 80-20 रूल को फॉलो करोगे। देखो आप लोगों को प्रैक्टिस जब करनी है तो किन चीज़ों की करनी है? एनसीईआरटी के क्वेश्चंस की करनी है, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चन जिसमें सिर्फ एमसीक्यू करने हैं, सिर्फ एमसीक्यू, ओके, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करने हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि आप 5 साल के क्वेश्चन करो सफिशिएंट है भाई, सिर्फ पिछले 5 साल के क्वेश्चन करो सफिशिएंट है, पिछले 5 साल के करो।
और जो बुक होती है वो चैप्टर वाइज लेना, और उसमें ना एक सीक्वेंस होती है, मतलब सबसे पहले ना लेटेस्ट वाले ही क्वेश्चन होते हैं, सो आप लोगों को ज़्यादा पीछे तक जाने की जरूरत नहीं होती, तो इसलिए पाँच साल तक के क्वेश्चन ध्यान से सुनो। एनसीईआरटी क्वेश्चन करने हैं, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के एमसीक्यू करने हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने हैं जो कि पाँच साल के हैं। अब ध्यान से सुनना कि करने कैसे हैं। भाई साहब मैंने ना एक वीडियो बनाया हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन से हैं, ठीक है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं, मैंने पहले भी बनाई हुई है, तो उसका लिंक भी डाल दूंगा मैं यहाँ पे एनसीईआरटी के क्वेश्चन का, ठीक है। अगर तुम्हें लगता है कि नहीं सर वो तो पुरानी वीडियोस हो चुकी हैं, उसको मत डालो यहाँ पे, तो नई वीडियो भी मैं अपलोड कर दूंगा एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, ठीक है। अगर तुम चाहते हो कि न्यू वीडियो अपलोड करो तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर देना कि हाँ सर न्यू वीडियो अपलोड कर दो, ठीक है। बट ये कमेंट करना होगा, जो ज़्यादा कमेंट होंगे तो ही मैं एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तुम्हें बताऊंगा, अदरवाइज फिर तुम पुरानी वीडियो जो मेरी अपलोडेड है इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी क्वेश्चन की वो करनी है तुम्हें। प्रीवियस फाइव ईयर के क्वेश्चन करो, ये तुम्हें कहीं से देखने की जरूरत नहीं है, बता दिया मैंने तुम्हें। हाँ, जैसे ही हमारा सिलेबस पूरा होगा मैं तुम्हें करवाऊंगा सिलेक्टेड हर एक चैप्टर के तीस से पैंतीस क्वेश्चन, हर एक चैप्टर के तीस से पैंतीस क्वेश्चन मैं खुद तुम्हें करवाऊंगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। मैंने बोला है कि यहाँ पे सिर्फ बोला नहीं जाता, यहाँ पे करके दिखाया जाता है। ओके चलो यार, तो ये टाइम हुआ आपका प्रैक्टिस का। और बेटा जितना हो सके ना ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, ठीक है। अब लास्ट में आ जाता है एनसीईआरटी रीडिंग। क्या ये जरूरी है? मैंने सबसे पहले बोला था कि हमारा जो पेपर है वो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों होने वाला है, एमसीक्यू भी आएंगे, very short, short answer type और इस तरीके से जो आपके लॉन्ग आंसर टाइप है वो भी आएंगे। तो बच्चों को प्रॉब्लम कहाँ आती है? एमसीक्यू नहीं होते या असर्शन रीजन नहीं होते या केस बेस्ड में प्रॉब्लम आ जाती है। वो इसलिए आती है क्योंकि वो एनसीईआरटी नहीं पढ़ते। तो बेटा एनसीईआरटी पढ़नी है, दो से तीन बार पढ़नी है। सर मुश्किल होती है। बेटा कैसे मुश्किल होगी जब तुमने वन शॉट देख लिया उस चैप्टर का, उस चैप्टर की आपने रिवीजन कर ली नोट्स से। ध्यान से सुनना, वन शॉट देखो, जो नोट्स मैंने तुम्हें दिए हुए हैं उन नोट्स से रिवीजन करो, ओके। एनसीईआरटी क्वेश्चन लगा लोगे, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लोगे, उसके बाद तुम्हें करनी है एनसीईआरटी रीडिंग, लास्ट में जाके करनी है। कई बच्चे क्या करते हैं कि सबसे पहले एनसीईआरटी उठा लेते हैं और उसको रीड करने की कोशिश करते रहते हैं और फिर वो फंस जाते हैं कि हाँ यार अब ये मुश्किल लगती है, हमसे नहीं होगी। लेकिन ध्यान से सुनो बेटा, वन शॉट करना है, वन शॉट से अपना चैप्टर पूरा करो, वन शॉट करने के बाद जो नोट्स बनाए हैं या मैंने जो नोट्स दिए उनसे रिवीजन कर लो, एनसीईआरटी क्वेश्चन करो, प्रीवियस ईयर करो। अब क्या हुआ, सारा डाटा तो तुम्हारे माइंड में आ चुका है। अब क्या करना है, लाइन टू लाइन आप लोगों ने एनसीईआरटी की थ्योरी को पढ़ना है। इससे क्या होगा कि जो उनकी लाइनों के बीच में जो कॉन्सेप्ट छिपे होंगे ना, जो तुमने एक आधा छोड़ दिया होगा, तो वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। और कोशिश करना कि फैब तक दो तीन बार आप एनसीईआरटी को पढ़ लो, बहुत अच्छे से पढ़ लो दो तीन बार, ओके। ये बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आप लोगों को सत्तर में से सत्तर लाने हैं। एंड कोशिश करते हैं कि जैसे ही हमारी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज पूरी हो, हम एक एनसीईआरटी डिकोड या एनसीईआरटी हाईलाइट या कुछ भी एनसीईआरटी पे बेस्ड एक सीरीज़ ले आएंगे आप लोगों के लिए, वो भी कमेंट सेक्शन में बता देना तुम लोग, ठीक है। चलो यार, अब इन सब चीज़ों को करने के लिए सही बात है, सिंपल से है यार, चार महीने हैं, अगर चार महीनों को अच्छे से यूटिलाइज़ करना तो ये चीज़ तो सबसे बड़ी ज़रूरी है कि आप लोगों को जो डिस्ट्रैक्शन है वो अवॉइड करनी है। डिस्ट्रैक्शन क्या है? अपने फ्रेंड्स के साथ फालतू घूमने जाना इस टाइम पे भी, ठीक है, और मोबाइल पे लगे रहना, इंस्टाग्राम पे रील्स देख रहे हो, मोबाइल पे लगो लेकिन अच्छे काम के लिए, मतलब पढ़ो आप लोग पढ़ने के लिए। अगर आप यूट्यूब पे लेक्चर देख रहे हो तो यूट्यूब पे लेक्चर देखो और उसके बाद अपना मोबाइल को साइड में रख दो। हाँ, अगर आप चलाना भी चाहते हो इंस्टाग्राम, कुछ यूट्यूब पे री, रील्स देखना चाहते हो, शॉर्ट्स देखना चाहते हो, तो आप लोग दस पाँच मिनट उसके लिए एक टाइम फिक्स कर दो, ठीक है। तो मतलब ये चीज़ तो यार बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। मैं अपना एक एग्जांपल बताता हूँ आज। आ, मैं तुम्हारे लिए ना नोट्स बना रहा था और मैं बैठा बारह साढ़े बारह बजे मैं बैठ चुका था नोट्स बनाने के लिए। क्या होता है कि मैं पाँच दस मिनट काम करता हूँ और उसके बाद ना एक मैसेज आता है, इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन आता है कि मेरे फ्रेंड ने रील भेजी मेरे मुझे, तो मैं उस रील को देखता रहा। मुझे लगा कि यार अच्छी लगी मुझे वो रील, फिर मैंने सोचा यार दस मिनट चलाते चला लेते हैं, फिर फिर सोचा दस मिनट और दस मिनट और, इस तरीके से करते करते दो घंटे निकाल दिए। तो ये सब चीज़ें यार तुम्हें नहीं करनी है, ठीक है। हमारे पास तो चलो अभी टाइम है, लेकिन तुम्हें नहीं करनी है क्योंकि तुम्हारे पास लिमिटेड टाइम है, चार महीने का ही टाइम है, ठीक है। हम हमें कोई अभी एग्ज़ाम नहीं देने हैं, कोई टोकने वाला नहीं है, तो इतनी दिक्कत परेशानी नहीं है, बट तुम्हें परेशानी है क्योंकि इसके बाद तुम्हें अपना कंपटीशन जो है उसको देखना है, नीट जेई जो भी सीयूईटी आप देना चाहते हो उसको देखना है, तो इसलिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इन सब चीज़ों के साथ साथ आप लोगों को क्या करना है, एक रियलिस्टिक टाइम टेबल बना लेना बेटा। अगर तुम्हें टाइम टेबल भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना, वो भी मैं तुम्हारे लिए एक वीडियो ले आऊँगा कि एक बढ़िया वाला टाइम टेबल मैं बना दूँ। बट मैं तुम्हें यही बोलूँगा कि यार तुम्हारा जो टाइम टेबल है ना वो बेस्ट होगा, क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम्हें किस किस टाइम दिन में किस किस टाइम पढ़ सकते हो, किस टाइम तुम्हें काम होते हैं। बट मैं तुम्हें यही बोलूँगा कि जो घर के काम है ना अब उन्हें अवॉइड करना शुरू कर दो, घर में एक कोना ढूंढ लो जहाँ पे तुम अकेले बैठ सकते हो, ठीक है। तो एक बढ़िया वाला टाइम टेबल बना लो, रियलिस्टिक बनाना, हवा में बातें मत करना कि मेरा दोस्त रात के तीन बजे तक पढ़ रहा है या मेरा दोस्त सुबह चार बजे उठ के पढ़ रहा है, ठीक है। उन सब चीज़ों को छोड़ो, जो तुम कर सकते हो वो बनाना, ठीक है। एंड इन दैट मैं बस यही बोलूँगा कि यार कोई भी एग्ज़ाम हो आप लोगों का, कोई भी एग्ज़ाम हो, उसमें सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए आप लोगों को, सारी चीज़ें कर लेना, लेकिन जब तक रिवीजन नहीं करोगे तीन चार बार, तीन चार बार या कम से कम तीन बार तो तुम कर ही लेना, ठीक है। तो रिवीजन रिवीजन रिवीजन, बस यही है लास्ट में आप लोगों को ये चीज़ करनी होगी। अगर आप चार महीनों में ये चीज़ अप्लाई करते हो तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आप लोगों के बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स आएंगे। अच्छे मार्क्स मतलब फुल में से फुल आएंगे, सत्तर में से सत्तर आएंगे। बट यहाँ पे इस वीडियो के अंदर कोई आप लोगों को जादू की पुड़िया या फिर कोई छड़ी नहीं दी गई कि हाँ यार घुमाई सर ने और काम हो गया, ऐसा नहीं है। पढ़ना होगा, मेहनत करनी होगी। मैं तुम्हारे साथ मेहनत कर रहा हूँ, वन शॉट लेके आ रहा हूँ, सात चैप्टर के अपलोड कर दिए जल्दी ही। बाकी जो सिलेबस है सितंबर लास्ट तक सारे का सारा अपलोड हो जाएगा, विद नोट्स अपलोड हो जाएगा। और उसके बाद फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज आएगी, एनसीईआरटी की सीरीज आएगी। सो डोंट वरी यार, मैं तुम्हारे साथ हूँ। ओके चलिए, तो कैसी लगी वीडियो और जो जो चीज़ें मैंने तुम्हें बोली हैं इस वीडियो के अंदर वो अप्लाई करना, और जो बताया है कि हाँ यार अगर तुम्हें कोई भी सीरीज चाहिए या किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो कमेंट सेक्शन में बता देना। ओके, अगर अच्छी लगी ये वीडियो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना। एंड करते हैं इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म। एंड पढ़ते रहो यार, मैं तुम्हारे साथ हूँ, don't worry. So bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।